Hello everyone, you are welcome to our YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम नाउन के सेकेंड पार्ट को डिस्कस करेंगे। यदि आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में जा कर के फर्स्ट पार्ट को देख सकते हैं। इस वीडियो में हम नाउन के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे या कह सकते हैं इंपॉर्टेंट रूल्स को डिस्कस करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आपको इन क्वेश्चंस और इन रूल्स के एक्सप्लेनेशंस को रीड करना है ऐसे ही, तो उसके लिए लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ पे क्लिक करके और आप इन क्वेश्चंस की पीपीटी को और इनके एक्सप्लेनेशंस को रीड कर सकते हैं। And if you are preparing for any competitive exam in which English grammar is being asked, then this video is going to be very fruitful for you. आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उसमें यदि इंग्लिश ग्रामर पूछा जाता है तो फिर ये वीडियो आप ही के लिए है। हमारा पहला रूल है, collective nouns are generally used in the singular form with neuter gender pronoun. ये कहना चाहते हैं जो हमारे कलेक्टिव नाउन्स होते हैं उनका प्लूरल नहीं बनाया जा सकता है। सामान्यतः ऐसा होता है कि जो कलेक्टिव नाउन्स होते हैं वो सिंगुलर फॉर्म में होते हैं और उनके साथ जो प्रोनाउन हम यूज़ करते हैं वो न्यूटर जेंडर यानी कि इट का प्रयोग करते हैं। फेमिनिन जेंडर यानी कि शी हो गया, मैस्कुलिन जेंडर ही हो जाएगा, और कॉमन जेंडर ये होता है जिससे मेल या फीमेल का पता नहीं चलता है, आगे हम डिस्कस करेंगे। न्यूटर जेंडर यानी जिसमें न तो मेल होता है ना फीमेल होता है, जैसे हमने कहा बुक है, पेन है, तो ये न्यूटर जेंडर है और इनके लिए जो प्रोनाउन आता है वो इट आता है। तो जब हम कलेक्टिव नाउन का प्रयोग करेंगे उसके लिए जो प्रोनाउन आएगा वो न्यूटर जेंडर का प्रोनाउन आएगा यानी कि इट का प्रयोग किया जाएगा। एग्जाम्पल है, Peter had a flock of sheep and he kept a herdsman for his maintenance. ये कहना चाहते हैं पीटर के पास शीप, पीटर के पास शीप का एक झुंड है और उसके पास हर्ट्समैन यानी कि चरवाहा है उसकी मेंटेनेंस के लिए। यहाँ पर हिज का प्रयोग किया गया है। ये मेंटेनेंस के लिए ये बेसिकली कहना चाहते हैं कि देख रेख के लिए, किसकी देख रेख के लिए? फ्लॉक ऑफ शीप की देख देख रेख के लिए। और फ्लॉक ऑफ शीप जो है ये कलेक्टिव नाउन है, तो इसके लिए हिज का प्रयोग ना करके हम इट का प्रयोग करेंगे। तो सही सेंटेंस हो जाएगा, Peter had a flock of sheep and he kept a herdsman for its maintenance, यानी कि पीटर के पास शीप का एक फ्लॉक है, झुंड है, और उसकी देखरेख के लिए उसके पास एक चरवाहा है। सेकेंड रूल है, ये कह रहे हैं कि sometimes collective nouns can be used as both singular and plural according to the need. ये कहते हैं कभी-कभी कलेक्टिव नाउन्स को हम सिंगुलर और प्लूरल दोनों सेंस में यूज करते हैं ज़रूरत के अनुसार से।
ज़रूरत के अनुसार से कहना ये चाहते हैं कि यदि कलेक्टिव नाउन है और कलेक्टिव नाउन इंडिविजुअल को इंडिकेट करता है, तो यदि इंडिविजुअल की बात करेगा तो उस कंडीशन में इसके साथ आने वाला वर्ब और प्रोनाउन दोनों प्लूरल फॉर्म में होंगे। और यदि ये यूनिटी को बताता है कलेक्टिव नाउन, तो उस कंडीशन में इसके साथ आने वाला वर्ब और प्रोनाउन दोनों सिंगुलर फॉर्म में होंगे। I hope आपको समझ आ गया होगा। कहना चाहते हैं कि जब कलेक्टिव नाउन का हम प्रयोग करेंगे उससे इंडिविजुअल की बात करेंगे, यानी एक एक व्यक्ति की बात कर रहे होंगे, तो आने वाला वर्ब और प्रोनाउन दोनों प्लूरल फॉर्म में, और जब यूनिटी की बात करेंगे तो आने वाला वर्ब और प्रोनाउन दोनों सिंगुलर फॉर्म में। एग्जाम्पल है, फर्स्ट है the jury were unanimous in their opinion. Jury जजों का समूह है, कलेक्टिव नाउन है, ये यूनेनिमस थे यानी सबकी सहमति थी अपने ओपिनियन में। जब ये सबकी सहमति थी तो ये किसकी बात कर रहे हैं, यूनिटी की बात कर रहे हैं, और जब यूनिटी की बात कर रहे हैं तो वर्ब और प्रोनाउन दोनों सिंगुलर फॉर्म में हो जाएगा। तो हम क्या यूज़ करेंगे, the jury was, और यहाँ पे हो जाएगा इन इट्स ओपिनियन, there नहीं होगा। हमें पता है कि जब कलेक्टिव नाउन का प्रयोग करते हैं सिंगुलर होता है तो उसके लिए न्यूट्रल जेंडर प्रोनाउन का प्रयोग करते हैं, जैसे कि ऊपर बताया गया है, तो यहाँ पे इट्स आएगा। तो सही सेंटेंस हो गया the jury was unanimous in its opinion. Explanation को आप लिंक पे क्लिक करके पढ़ सकते हैं। हमारा थर्ड एग्जाम्पल है the jury was divided in its opinion. ये कहना चाहते हैं जूरी जो थे उनकी ओपिनियन, उनकी राय अलग अलग थी। जब जूरी की ओपिनियन अलग अलग थी यानी कि वो लोग यूनिट यूनिटी की बात नहीं कर रहे हैं, इंडिविजुअल्स की बात कर रहे हैं, और जब इंडिविजुअल्स की बात कर रहे हैं इस कंडीशन में आने वाला वर्ब और प्रोनाउन दोनों प्लूरल फॉर्म में होगा। आपको बता दें कि इट का प्लूरल दे होता है और उसी से देम का देयर का देम का देयर हो जाएगा, और उसी की सारी कंडीशंस को यूज करते हैं। तो यहाँ पर the jury होना चाहिए था, सॉरी यहाँ पे मिस्टेक ये हो जाएगा the jury, the jury were divided in their opinions, ये करेक्ट हो। एग्जाम्पल फिफ्थ है the committee has decided the matter without leaving its seat. एक कमिटी ने मैटर को डिसाइड किया अपनी सीट को छोड़े बगैर, यानी कि सारे लोग एक सीट पे तो बैठ नहीं सकते हैं, इंडिविजुअल की बात कर रहे हैं, सबकी अलग अलग सीट है, चेयर है। इस कंडीशन में आने वाला वर्ब और प्रोनाउन दोनों प्लूरल फॉर्म में होंगे। तो यहाँ पे हम हैव का प्रयोग करेंगे, यहाँ पे देयर का प्रयोग करेंगे, सेंटेंस सही हो जाएगा the committee have decided the matter without leaving their seats, ये करेक्ट है। रूल नंबर थर्ड है when we make use of a common gender noun preference is given to the masculine gender, he, him, his. ये कहना चाहते हैं जेंडर जो बेसिकली होते हैं वो फोर टाइप्स के होते हैं। एक मैस्कुलिन जेंडर जो मेल होता है, जैसे कि हमने कहा बॉय। दूसरा फेमिनिन जेंडर फीमेल होता है, जैसे कि गर्ल।
थर्ड होता है न्यूट्रल जेंडर, जिसमें मेल और फीमेल कुछ नहीं होते हैं, जैसे कि हमने कहा बुक है या पेन है, ये सब आ जाएंगे। और इसका जो नेक्स्ट होता है, नेक्स्ट जो फोर्थ नंबर का होता है वो होता है कॉमन जेंडर। और कॉमन जेंडर बेसिकली क्या होता है, जिससे मेल और फीमेल का पता नहीं चले कि वो मेल है या फीमेल है। जैसे डॉक्टर मेल भी होता है, फीमेल भी होता है, सिंगर है, डांसर है, राइटर है, रीडर है, प्लेयर है, ये मेल और फीमेल दोनों होते हैं। तो जब हमारे पास मैस्कुलिन जेंडर होगा उसके लिए ही का प्रयोग किया जाएगा, फेमिनिन जेंडर होगा उसके लिए शी का प्रयोग किया जाएगा, और न्यूट्रल जेंडर होगा तो उसके लिए इट का प्रयोग किया जाएगा। लेकिन यहाँ ये कहना चाहते हैं यदि हमारे पास कॉमन जेंडर है, यानी जिससे मेल और फीमेल का पता नहीं चल रहा है, तो उसके लिए कौन सा प्रोनाउन यूज़ करेंगे। तो यदि हमारे पास कॉमन जेंडर है उसके लिए हम ही का प्रयोग करेंगे, यानी प्रेफरेंस मैस्कुलिन जेंडर को दिया जाएगा। एग्जाम्पल्स देखते हैं। सेंटेंस है the doctor gave an injection to her patient to alleviate the pain. Alleviate means होता है दर्द को कम करना या शांत करना। डॉक्टर ने इंजेक्शन दिया अपने पेशेंट को दर्द को कम करने के लिए। तो यहाँ डॉक्टर एक कॉमन जेंडर है, यानी कि मेल भी हो सकता है फीमेल भी हो सकता है। तो जब कॉमन जेंडर का नाउन आता है उसके लिए प्रोनाउन आता है मैस्कुलिन जेंडर। तो यहाँ पर हर का प्रयोग करना रॉन्ग है, यहाँ पे होना चाहिए हिज, तो यहाँ पे हिज का प्रयोग करेंगे। नेक्स्ट फोर्थ नंबर का रूल है some nouns are used in the singular form with plural verb because they look like singular but give the meaning of plural. ये कहना चाहते हैं कुछ ऐसे नाउन्स हैं जिनका प्रयोग हमेशा सिंगुलर फॉर्म में किया जाएगा बट आने वाला वर्ब हमेशा प्लूरल फॉर्म में होगा। उसका रीज़न ये क्या बता रहे हैं कि ये जो नाउन्स हैं ये देखने में तो सिंगुलर लगते हैं लेकिन मीनिंग प्लूरल की देते हैं। देखने में कैसे लगते हैं, सिंगुलर, मीनिंग प्लूरल की दे, देते हैं। इसी वजह से इनके बाद आने वाला जो वर्ब होगा वो प्लूरल होगा। कौन कौन से नाउन्स इसमें आते हैं, तो जैसे पीपल, कैटल जानवर, पोल्ट्री मुर्गियाँ, क्लर्जी पादरी, चिल्ड्रेन बच्चे, वर्मिन कीड़े मकोड़े, पीजेंट्री किसानों का समूह, जेंट्री शरीफ लोग, कैवलरी घुड़सवार सेना, इन्फेंट्री पैदल सेना, आर्टिलरी तोपें, पुलिस, पुलिस मिस पुलिस। इनका जब भी हम प्रयोग करेंगे तो आने वाला वर्ब प्लूरल फॉर्म में होगा। ये दिखने में सिंगुलर लगते हैं लेकिन मीनिंग प्लूरल की देते हैं। हमारा फर्स्ट सेंटेंस है police is also looking for the second can. Can means डिब्बा होता है और यहाँ पे आप कुछ और भी मेंशन कर सकते हैं। ये कहना चाहते हैं पुलिस भी सेकंड डिब्बे की तलाश कर रही है। यहाँ पर पुलिस जो है उसके लिए इसका प्रयोग किया गया है, ये रॉन्ग है, तो क्या होना चाहिए यहाँ पे आर आना चाहिए।
सेकेंड सेंटेंस है poultry lays eggs and is used for food to a great extent. कहते हैं पोल्ट्री अंडे देती है, यानी मुर्गियां अंडे देती हैं और उसका प्रयोग भारी मात्रा में किया जाता है फूड के लिए। पोल्ट्री के लिए वर्ब प्लूरल होता है तो यहाँ पर हम ले का प्रयोग करेंगे, लेज नहीं होगा। आपको बता दें कि जब भी किसी नाउन में हम एस या ई एस का प्रयोग करते हैं तो वो प्लूरल हो जाता है, और जब किसी वर्ब में हम एस या ई एस का प्रयोग करते हैं तो वो सिंगुलर हो जाता है। यहाँ पर लेज है, ये सिंगुलर है, एस हटा देंगे तो ये प्लूरल हो जाएगा, और यहाँ पर इस के स्थान पे हम आर का प्रयोग करेंगे, फिर ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। थर्ड सेंटेंस है cattle is grazing in the meadow. Meadow means चरागाह होता है, जानवर चरागाह में चर रहे हैं। कैटल के लिए इसका प्रयोग करना रॉन्ग है, तो यहाँ पे हम आर का प्रयोग करेंगे और फिर ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। हमारा अगला रूल है पाँच नंबर का, some nouns are always used in singular form with singular verb. ये कहना चाहते हैं कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में यूज़ किए जाते हैं और सिंगुलर वर्ब के साथ यूज़ किए जाएंगे। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि जो भी ये नाउन है ये सारे नाउन्स अनकाउंटेबल होते हैं, और आपको ये बता दें कि अनकाउंटेबल नाउन का कभी भी ना तो हम प्लूरल बना सकते हैं और ना ही उनके साथ प्लूरल वर्ब का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये सारे नाउन्स जो हैं वो अनकाउंटेबल हैं, इसलिए इनके साथ आने वाला वर्ब सिंगुलर होगा और ये हमेशा सिंगुलर फॉर्म में यूज़ किए जाएंगे। यदि आपने इनको प्लूरल बना दिया तब भी रॉन्ग हो जाएगा और प्लूरल वर्ब इनके साथ यूज़ कर दिया तब भी रॉन्ग हो जाएगा। कौन कौन से ऐसे सीनरी है, पोएट्री है, लगेज सामान, फर्नीचर, वर्क मीन्स वर्क होता है, एडवाइस, इंफॉर्मेशन, इक्विपमेंट उपकरण, ब्रेड, फूड, बैगेज सामान, होमेज श्रद्धांजलि, परसेंटेज, क्रॉकरी मिट्टी के बर्तन, ज्वेलरी, स्टेशनरी, मशीनरी और हेयर। तो ये कुछ वर्ड्स हैं जिनका प्रयोग हमेशा सिंगुलर फॉर्म में किया जाता है और आने वाला वर्ब भी हमेशा सिंगुलर होगा। एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है the sceneries of Goa is arresting, यानी कि गोवा की जो सीन है बहुत ही खूबसूरत है। तो यहाँ पे हम सीनरीज का प्रयोग ना करके सीनरी का प्रयोग करेंगे, सीनरीज रॉन्ग है। सेकंड है William Wordsworth has described the beauty of the nature in his poetries. William Wordsworth ने अपने पोएट्रीज में प्रकृति की खूबसूरती को वर्णन किया है या डिस्क्राइब किया है। पोएट्रीज का यूज़ करना रॉन्ग है, हम पोएट्री का प्रयोग करेंगे। थर्ड सेंटेंस है most of foreign nations have left the country on the advices of their government. बहुत सारे फॉरेन राष्ट्र ने अपने कंट्री को छोड़ दिया अपनी गवर्नमेंट की राय पर। आपको पता है कि एडवाइसेस का प्लूरल नहीं होता है या एडवाइस ही होता है, तो यहाँ से हम एडवाइसेस हटा करके एडवाइस का प्रयोग करेंगे।
ये जितनी भी ऊपर नाउन्स मेंशन किए गए हैं, इन सारे नाउन्स, इन सारे नाउन्स को हम प्लूरल फॉर्म में यूज़ कर सकते हैं। उसके लिए कुछ वर्ड्स हैं जैसे हम उनके साथ यूज़ कर सकते हैं। आप पीस ऑफ लगाएंगे या काइंड ऑफ या article of, slice of, strand of, a type of, a bit of, a lot of, lots of. इनका प्रयोग करके हम इनके प्लूरल सेंस निकाल सकते हैं। एग्जाम्पल जैसे फर्स्ट है she went to college to get informations. ये सेंटेंस रॉन्ग है, इन्फॉर्मेशंस नहीं होता है। और यदि आप प्लूरल सेंस निकालना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं she went to college to get a piece of information, या कह सकते हैं टू गेट सम इंफॉर्मेशन। ये दोनों करेक्ट होंगे। सेकेंड सेंटेंस है he bought many furnitures for his house. Furnitures use करना रॉन्ग है। यदि आप प्लूरल सेंस में यूज़ करना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं मेनी टाइप्स ऑफ फर्नीचर, और ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। थर्ड सेंटेंस है I take breads as breakfast in the morning, और ये ब्रेक ब्रेड नहीं यूज़ कर सकते हैं तो इसके लिए सही हो जाएगा I take some slices of bread as breakfast in the morning, तो ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। यानी प्लूरल बनाने के लिए इधर का पार्ट हम यूज़ करेंगे स्लाइसेस। फोर्थ सेंटेंस है many people have hairs on their chest. बहुत सारे लोग के चेस्ट पे बाल हैं, यहाँ पे हेयर्स का प्रयोग किया गया रॉन्ग है। अगर आप प्लूरल सेंस यूज़ करना चाहते हैं तो आप कह सकते हैं अ लॉट्स ऑफ या lots of hair. A lot of lots of में कोई डिफरेंस नहीं होता है, दोनों की मीनिंग सेम होती है, तो वो यूज कर सकते हैं। ये जो हेयर की बात करते हैं उसको डिटेल में थोड़ा डिस्कस करते हैं। हेयर बेसिकली हेयर क्या होता है, हेयर का प्लूरल नहीं होता है या अनकाउंटेबल होता है, लेकिन यदि हेयर से पहले कोई न्यूमरल एडजेक्टिव यूज कर देते हैं जैसे वन या टू या थ्री ऐसा कुछ आता है तो वन के साथ तो हेयर ही रहेगा, लेकिन यदि two three four five six आता है हेयर से पहले तो उसको हम प्लूरल फॉर्म में यूज करते हैं। जैसे कि his two hairs have grown grey, उसके दो बाल सफ़ेद हो गए हैं, यहाँ पर हेयर्स का प्रयोग करेंगे क्योंकि उससे पहले टू आ रहा है और ये सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। यदि यहाँ पर टू नहीं होता तो हम हेयर्स का प्रयोग नहीं कर सकते थे। इसके अलावा एक और कंडीशन है जहाँ पे हम हेयर्स का प्रयोग करते हैं और वहाँ उससे पहले टू थ्री वन नहीं आता है। ये एक बेसिकली फ्रेज होता है जिसे don't waste time splitting hairs. Split hairs की मीनिंग होती है फाइंड फॉल्ट। स्प्लिट हेयर्स की मीनिंग फाइंड फॉल्ट, गलती निकालना किसी में, कमियां निकालना। तो ये कहते हैं don't waste time splitting hairs, दूसरों की कमियां निकालने में, खामियां निकालने में अपना समय ज़ाया मत करो, नष्ट मत करो। तो ये एक फ्रेज़ है और ये हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज़ किया जाता है, आपके एग्जाम में आ चुका है, याद रखेंगे।
सिक्स नंबर का रूल है, some nouns are always used in the plural form with the singular verb because they are singular in meaning. ये कहना चाहते हैं कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज़ किए जाते हैं, लेकिन जो उनके साथ आने वाला वर्ब होगा वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होगा। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब इसमें से हम एस हटा देंगे तो इनकी कोई मीनिंग नहीं होती है। बेसिकली इसमें एस लगता है तब भी इसकी मीनिंग होती है। और ये क्या होते हैं, ये सिंगुलर नाउन होते हैं। तो जैसे इकोनॉमिक्स की बात करें, इसमें एस लगा है लेकिन ये सिंगुलर है। सिंगुलर होने की वजह से इनके साथ आने वाला वर्ब हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होगा और इसमें से हम एस हटा भी नहीं सकते हैं। इसमें कौन कौन से हैं, जैसे है इकोनॉमिक्स है, पॉलिटिक्स है, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, एथिक्स, नीति, समन्स मीन्स बुलावा होता है, इनिंग्स पारी, मम्स बीमारी होता है, मीजल्स भी बीमारी, रिकेट्स बीमारी होता है, बिलियर्ड्स खेल होता है, एथलेटिक्स, क्लासिक्स और न्यूज़। ये कुछ ऐसे नाउन्स हैं जो दिखने में प्लूरल लगते हैं लेकिन ये सिंगुलर होते हैं, इसलिए आने वाला वर्ब सिंगुलर होगा। कुछ एग्जाम्पल देखते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है politics are not my cup of tea, राजनीति मेरे विषय का नहीं या मेरे इंटरेस्ट का विषय नहीं है। तो इसमें हम इसका प्रयोग करेंगे, आर का यूज़ करना रॉन्ग है। सेकंड सेंटेंस है the next day he made the right decision and won the match by an inning. अगले दिन उसने अच्छा डिसीजन लिया और मैच एक इनिंग से जीत लिया, तो यहाँ पे इनिंग्स होना चाहिए। अब याद रखेंगे जब इनिंग्स का प्रयोग करेंगे तब भी उससे पहले एन आएगा क्योंकि ये सिंगुलर है, एस लगता है तब भी प्लूरल नहीं होता है, सिंगुलर है। सेकेंड सेंटेंस, थर्ड सेंटेंस है she had received a summons to appear in court. उसने समन उसको मिली, यानी उसको समन मीन्स बुलावा होता है तो कोर्ट से आता है, तो उसको समन मिली कि वो कोर्ट में हाजिर हो। तो यहाँ पर भी सेंटेंस समन लिखा है, रॉन्ग है, समन्स होना चाहिए। इसमें समन्स को और दूसरा जो है इनिंग्स को हम फिर और डिटेल में डिस्कस करते हैं। यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि जब भी हम इनिंग्स से पहले टू थ्री फोर का प्रयोग कर देंगे तो इनिंग्स के साथ आने वाला वर्ब प्लूरल फॉर्म में हो जाएगा। जैसे यहाँ पर 300 innings has been played by Virender Sehwag in ODI till now. अब तक के वीरेंद्र सहवाग के द्वारा ओडीआई में ये कहना चाहते हैं 300 इनिंग्स खेली गई है। तो यहाँ पे देखिए 300 इनिंग्स की बात करते हैं और अब ये प्लूरल हो गया, तो हैज़ का प्रयोग ना करके हम हैव का प्रयोग करेंगे, ठीक है, हैव का प्रयोग किया जाएगा। नेक्स्ट हम समन्स की बात करेंगे। तो समन बेसिकली जो होता है ये वर्ब होता है, समन्स इसका सिंगुलर नाउन होता है और समन्सेस प्लूरल होता है। एग्जाम्पल देख लेते हैं। द कोर्ट समन्ड हिम, यहाँ पे समन वर्ब हो गया। The court issued a summons to him, यहाँ पे ये सिंगुलर नाउन की तरह। और थर्ड सेंटेंस है after having received a lot of summonses he did not give his presence before the court. बहुत सारे समन्स प्राप्त करने के बाद भी वो कोर्ट के सामने हाजिर नहीं हुआ। यहाँ पे समन्सेस का ही प्रयोग किया जाएगा क्योंकि अ लॉट ऑफ की प्रयोग कर रहे हैं।
नेक्स्ट सेंटेंस क्वेश्चन नंबर सेवन है, some nouns are always used in plural form with plural verb. कुछ ऐसे नाउन्स होते हैं जो हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज़ किए जाते हैं और उसके साथ आने वाला जो वर्ब होगा वो भी प्लूरल फॉर्म में होगा। उसका रीज़न ये होता है कि ये हमेशा पेयर में होते हैं या फिर सेंस ये प्लूरल की देते हैं। जैसे इसमें आता है सीजर्स, कैंची, बाइनोकुलर्स, दूरबीन, आर्म्स, भिक्षा, स्पेक्टेकल्स, चश्मा, बिलोंगिंग, सामान, टोंग्स, चमचा, पिंसर्स जिस लोहार पकड़ने का काम करते हैं, blouse, trousers, pants, shorts, goggles, चश्मा, sunglasses, gallows, congratulations, lodgings, proceeds means मुनाफा होता है, रिगार्ड सम्मान होता है, सराउंडिंग्स, thanks, wages means भत्ता होता है, गुड्स सामान होता है। तो ये कुछ ऐसे नाउन्स हैं जो हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज़ किए जाते हैं और आने वाला वर्ब हमेशा प्लूरल फॉर्म में होता है। एग्जाम्पल है the proceeds was divided between them, यानी कि मुनाफा को उनके बीच में डिवाइड किया गया। यहाँ पे वॉज का यूज़ करना रॉन्ग है, वर्ब होना चाहिए। सेकेंड सेंटेंस है the beggars were pullulated in the plaza and alms was given to them. भिखारी प्लाजा में पूरी तरह से खचाखच भरे हुए थे और भिक्षा उनके बीच में तकसीम किया जा रहा था, डिस्ट्रीब्यूट किया जा रहा था। तो यहाँ पर आल्म्स है, वॉज का यूज़ करना रॉन्ग है, वर होगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड है वेयर इज योर ट्राउजर्स, आपके एग्जाम में पूछा भी गया है, तो यहाँ पर इज ना यूज़ करके हम आर का प्रयोग करेंगे। स्पेक्टेकल की बात करेंगे। स्पेक्टेकल बेसिकली क्या होता है, जो स्पेक्टेकल्स होता है उसके माने तो चश्मा होता है, गोगल्स या ग्लासेस, लेकिन यदि उसमें से एस हटा दिया जाएगा स्पेक्टेकल, तो मीनिंग हो जाएगा सीट, सीनरी या सीन, जिसकी मीनिंग होती है दृश्य, नज़ारा, मंजर। अगला रूल है एट नंबर का, when a definite numeral adjective जैसे कि one two three comes before these words and a noun after them they are used in singular form. ये कहना चाहते हैं यहाँ पे कुछ ऐसे वर्ड्स यूज़ किए गए जैसे पेयर है, स्कोर है, डजन है। यदि इनसे पहले कोई न्यूमरल एडजेक्टिव आता है जैसे कि वन टू थ्री इनसे पहले आता है और इनके बाद में कोई नाउन आता है, इनके बाद कोई नाउन आता है, इस कंडीशन में ये कहना चाहते हैं कि इस कंडीशन में ये जो होंगे यानी कि ये सारे वर्ड्स होंगे ये सिंगुलर फॉर्म में होंगे। यानी पेयर, स्कोर, डजन इन सारे वर्ड से पहले कोई न्यूमरल एडजेक्टिव वन टू थ्री फोर फाइव आएगा, उसके बाद में नाउन आएगा, उस कंडीशन में ये सारे वर्ड्स जो हैं ये हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होंगे। एग्जाम्पल है she bought five dozens bananas, तो डजन्स हो गया, उससे पहले न्यूमरल फाइव है और फिर बनानाज है, तो ये डजन्स रॉन्ग है, यहाँ पे डजन होगा। Five lakhs students have appeared in examination this year, और ये भी सेंटेंस रॉन्ग है क्योंकि फाइव यूज़ किया गया है तो लैख होना चाहिए, लैक्स नहीं होगा।
इसके बाद जो नाउन होगा ये प्लूरल फॉर्म में होगा, एक जगह सिंगुलर होता है, आगे हम डिस्कस कर लेंगे। थर्ड सेंटेंस है she gave me a five hundred rupee note. हाँ, यहाँ पर देखेंगे आप फाइव हंड्रेड यानी फाइव हंड्रेड खाली होता, फाइव हंड्रेड रुपीज़ तो प्लूरल हो जाता, लेकिन आप फाइव हंड्रेड रुपी नोट की बात करते हैं। यहाँ पर बेसिकली ये कहना चाह रहे हैं कि फाइव हंड्रेड की एक नोट, क्योंकि लिखा आप फाइव हंड्रेड रुपी नोट तो एक हो गया। यदि यहाँ पर आ के स्थान पे टू मेंशन कर दे तो हो जाएगा टू फाइव हंड्रेड रुपी नोट्स हो जाएगा, तब थ्री होगा तब भी नोट्स हो जाएगा। तो बेसिकली हमें क्या समझ आया कि नोट की कंडीशन में यदि उससे पहले आ लगा है तो नोट होगा, टू थ्री लगा है तो नोट्स हो जाएगा। यहाँ पे क्या होना चाहिए था, a five hundred rupee note means five hundred की एक नोट है। सेकंड एग्जाम्पल है she gave me two five hundred rupee notes, और यहाँ पर ये कहना चाहते हैं कि फाइव हंड्रेड की दो नोट्स उसने मुझे दिया। नेक्स्ट पॉइंट में ये बात कर रहे हैं कि जब भी हम ये यूनिट्स यानी कि जो ये है जो है फाइव है, डजन है, मिलियन है, इसमें जो इससे पहले यूज़ किया गया यूनिट्स, वो कौन सी यूनिट्स हैं जो उससे पहले आ रहे थे, जैसे स्कोर है, डजन है, मिलियन है, बिलियन है। जब भी इन वर्ड्स का हमें प्रयोग करना होगा, इससे पहले कोई न्यूमरल एडजेक्टिव नहीं आता, यानी कि वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा कुछ नहीं आ रहा इससे पहले, तो ये हमेशा प्लूरल फॉर्म में होंगे। जैसे है if numeral adjectives do not come before the above words they will always come in the plural form. यदि इससे पहले न्यूमरल एडजेक्टिव्स नहीं आता है तो ये हमेशा प्लूरल फॉर्म में यूज़ किए जाएंगे। Millions of million of people are still living below the poverty line. ये कहना चाहते हैं कि मिलियन लोग ऐसे अभी हैं, मिलियन लोग ऐसे हैं जो कि पॉवर्टी लाइन से नीचे रह रहे हैं, तो यहाँ पे मिलियंस होना चाहिए था। सेकंड है thousands of persons die from cancer every year. हज़ारों लोग कैंसर से हर साल मर जाते हैं। यहाँ पे पर्सन्स ही होगा, प्लूरल में होगा। दूसरा यहाँ पे थाउजेंड्स होना चाहिए था, थाउजेंड नहीं होगा तो थाउजेंड्स का प्रयोग करेंगे। नाइन नंबर का रूल है some nouns remain the same in both singular and plural. कुछ ऐसे नाउन्स हैं जो सिंगुलर और प्लूरल दोनों में एक ही जैसे रहते हैं, उसमें कोई चेंजेस नहीं आता है। हम उनकी डिफरेंस करते हैं वर्ब से। जैसे इसमें है शीप भेड़, डियर हिरन, कोड सैलमन फिश ये मछली के प्रकार हैं, crew team jury series council, ये हमेशा सिंगुलर फॉर्म में होते हैं, इनका प्लूरल नहीं होता है। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। फर्स्ट सेंटेंस है the sheep was grazing in the meadow. यहाँ पर ये कहना चाहते हैं शीप जो है चरागाह में चर रही थी, एक शीप की बात कर रहे हैं, यहाँ पे वॉज यूज़ किया गया। दूसरा सेंटेंस है the sheep were grazing in the meadow, sheep के बाद में वर आ गया। अब ये बहुत सारे शीप की बात कर रहे हैं, क्योंकि शीप का तो प्लूरल बनता नहीं है, तो जब वर्ब सिंगुलर होगा तो हम मानेंगे सिंगुलर है शीप, वर्ब प्लूरल होगा तो मानेंगे शीप प्लूरल है। थर्ड सेंटेंस है hunter was chasing five deers that were running towards the forest. एक शिकारी पांच हिरन का पीछा कर रहा था जो जंगल की तरफ भाग रहे थे। आपको पता है कि डियर्स नहीं होगा क्योंकि इसका प्लूरल डियर्स नहीं होता है, डियर ही होता है।
फ़िश की हम थोड़ा डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। देखिए फ़िश जो होता है बेसिकली इसका प्लूरल नहीं होता है, तो फ़िश सिंगुलर जब होगा तब इसका फ़िश ही होगा, और फ़िश का प्लूरल भी फ़िश ही होता है, और इसका प्लूरल फिशेस भी होता है। डिफरेंस क्या होता है कि जब फ़िश का प्लूरल फ़िश होगा तो a lot of fish of the same kind, एक ही प्रकार की बहुत सारी मछली हैं, तो उसको हम फ़िश का प्लूरल फ़िश ही कहेंगे। लेकिन अगर फ़िश है उसमें कई प्रकार की फ़िश पाई जाती है तो फ़िश का प्लूरल फिशेस हो जाएगा। तो ये रही हमारी आज की वीडियो, होप आपको ज़रूर समझ आया होगा। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then take care, have a good time.